और अब खबर विस्तार से। चोरों ने पुलिस हवलदार को बनाया अपना शिकार। आईटीआई ग्रुप इंस्पेक्टर पर भी साधा निशाना। कटिहार के इंद्रपुरी में भीषण चोरी। सेना और पुलिस कर्मियों का है यह पूरा मोहल्ला। चोर बेखौफ, उड़ गए 15 लाख के गहने। कटिहार के वार्ड नंबर 2 में अवस्थित है यह इंद्रपुरी मोहल्ला। इस मोहल्ले में 90% से भी अधिक लोग सेना और पुलिस से जुड़े हुए हैं। बावजूद इसके यहां अक्सर चोर बेखौफ होकर चोरी की घटना को अंजाम देते हैं। इस बार भी ऐसा ही हुआ। इस बार चोरों ने दो घरों को अपना निशाना बनाया। चोरों का पहला शिकार बने पुलिस हवलदार दिलीप झा। दिलीप झा पटना में पोस्टेड है। वह अपने पूरे परिवार के साथ भगवान शिव की पूजा के लिए देवघर गए हुए थे। घर में ताला लगा था। पीछे से चोरों को मौका मिला और चोरों ने घर में सेंधमारी कर दी। घर में रखे 12 लाख के गहने उड़ा ले गए।
हम लोग शनिवार को 5 बजे कटिहार अपने घर से देवघर और बासुकीनाथ गए थे पूजा करने के लिए।
हम्म।
आज सोमवार को जैसे ही 12 बजे पहुँचे हैं तो देख रहे हैं कि हमारे घर का मेन गेट का ताला तो नहीं, लेकिन अंदर का ताला वाला खोल के ताला सब तोड़ के चोरी किया गया है, जिसमें से गोल्ड की ज्वेलरी, चांदी की ज्वेलरी और कैश सहित कुछ साड़ियाँ चोरी हुई हैं।
हम्म। हम्म। कीमती साड़ी।
जी सर, साड़ी
अच्छा, कितने की जेवर होगा ये?
लगभग सर 3 परिवार का था, माँ का था, मेरी वाइफ का था और मेरी भाभी का था।
हाँ।
अनुमानित कीमत क्या होगा उसका?
अनुमानित कीमत सर 9 से 10 लाख का हो।
10 लाख रुपए की।
जी।
और नगद लगभग कितना की चोरी?
नगद लगभग 1 लाख से ज़्यादा का।
लगभग 11 लाख का चोरी हुआ है।
जी सर।
अच्छा, घर में कोई नहीं थे?
जी सर, हमारे घर में तभी कोई नहीं थे।
बंद पड़ा था घर।
जी।
अच्छा,
अच्छा, अभी आप बता रहे थे कि आपके भाई क्या करते हैं?
भाई बीएमपी में है, बीएमपी में, बीएमपी 7 पटना में है पोस्टेड।
हाँ, बीएमपी। हाँ, बीएमपी पुलिस में है।
जी। जी सर, आर्मर में है।
हाँ, आपके पिता टूटा हुआ दरवाजा।
जी, आर्मोरर में है। सर दरवाज़ा तो सभी रूम का तोड़ा गया है, सब 5-6 रूम सभी का टूटा है।
हाँ।
साथ ही अलमीरा, 3 अलमीरा तोड़ा गया है और सभी रूम का बक्सा भी तोड़ा गया है।
हाँ। हाँ, और सब सामान पूरा ये था।
जी सर, सामान को एकदम बिखरा दिया गया, तितर बितर हो गया है और जितना सारा कीमती सामान था वो सब चोरी कर लिया गया है।
आपके पिताजी भी थे पुलिस में और भाई भी हैं पुलिस
जी जी सर, हमारे पिताजी पुलिस में थे, वो रिटायर्ड थे। और मेरे भैया पुलिस में हैं अभी बीएमपी साथ में हैं। नहीं सर, नहीं आती है, नहीं पेट्रोलिंग गाड़ी नहीं आती है।
नहीं रहती है पेट्रोलिंग की।
क्या नाम है आपका?
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सुजीत कुमार झा।
कौन सा जगह है ये?
चोरों का दूसरा शिकार बने आईटीआई कॉलेज में पदस्थापित ग्रुप इंस्पेक्टर मुकेश कुमार।
मुकेश कुमार पिछले शनिवार 15 जून को अपने परिवार के साथ घूमने के लिए दार्जिलिंग गए थे, लेकिन जब कल 17 जून सोमवार की शाम अपने घर वापस लौटे तो चोर उनके घर में तांडव मचाकर फरार हो चुके थे। घर में रखा 3,30,000 रुपए का सामान चोरी हो चुका था। अब पूरा इंद्रपुरी मोहल्ला दहशत में है। सेना के जवानों और पुलिस कर्मियों के होने के बावजूद जब चोर यहां बेखौफ होकर भीषण चोरी की घटना को अंजाम देते हैं, तब पुलिस की गश्ती पर सवाल उठना भी लाजमी है। ग्रुप इंस्पेक्टर मुकेश कुमार की माने तो 2016 में भी चोरों ने इसी प्रकार उनके घर में चोरी की थी और एक बार फिर चोर उनकी सारी जमा पूंजी लेकर फरार हो चुके हैं। इधर सहायक थाना प्रभारी पंकज प्रताप का कहना है कि पुलिस द्वारा बड़े पैमाने पर जांच की जा रही है। उम्मीद ये है कि जल्द ही मामले का उद्भेदन भी कर दिया जाएगा।
घर में चोरी हुई है।
हाँ
हम क्या कहता है सैटरडे को निकले हुए थे बाहर, और जब आए हैं अभी जस्ट सिलीगुड़ी इंटरसिटी से तो देख रहे हैं पूरा दरवाज़ा खुला हुआ है और बिखरा हुआ है सामान।
हाँ। क्या कुछ गायब है? मिस क्या है?
लगभग 1-1.5 लाख रुपए कैश था और गहना वगैरह गायब है, और कुछ कुछ डॉक्यूमेंट्स था मेरा, क्या कहता है ITI से रिलेटेड और पासवर्ड वगैरह, वो डायरी में नोट था, वो गायब है।
लगभग कितने की कुल मिला
और कितना का होगा ज्वेलरी वगैरह?
ज्वेलरी वगैरह लगभग 2-2.5 लाख का।
2.5 लाख,
के 5 लाख लगभग की चोरी हुई है।
हाँ, लगभग 3, 3.5 लाख 4 लाख के करीब
3-4 लाख रुपए सब गायब है।
सब हो गायब है।
तो आप कहाँ चले गए थे तब? घर बंद था?
हम तो सैटरडे को बता रहे हैं कि दार्जिलिंग गए थे थोड़ा घूमने के लिए, अभी जस्ट आ रहे हैं, घर बंद था।
समर वेकेशन में?
हाँ, समर वेकेशन एक दिन का छुट्टी था मंडे को, सैटरडे का एक दिन छुट्टी हम लिए थे और निकले थे।
हाँ। आप क्या करते हैं?
ITI में।
ITI।
हाँ।
घर बंद पड़ा था?
पुलिस आई,
हाँ, घर बंद था, कोई नहीं था घर पर।
हाँ?
पुलिस को सूचना दिए,
पुलिस वगैरह सब बता देते?
अभी जस्ट आ कर के गए हैं।
हाँ।
आवेदन वगैरह दिए हैं?
नहीं नहीं, अभी जस्ट तो आए ही हैं, उसके बाद 112 पे कॉल किए थे तो सारे लोग आए हैं, फोटोग्राफी वगैरह किए हैं, ताला भी ले गए हैं।
अच्छा,
आप बता रहे थे कि इससे पहले भी चोरी हुआ
हाँ, इससे पहले 2016 में भी चोरी हुई थी।
और ये दूसरी बार था।
भाई भाई के शादी था तो हम लोग पटना गए हुए थे उस साइड, उस टाइम में यहाँ 5 घर में शायद चोरी हुआ था इस मोहल्ले में।
हाँ।
2016 में।
हाँ, 2016 में। BMP मोहल्ला, BMP के लोग ज़्यादातर ज़मीन लेकर के घर बनाए हुए हैं। फिर भी ऐसा होता है तो यहाँ के कुछ लोग ही होंगे जो ऐसा करवाते हैं या कुछ लोग शामिल हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मुकेश कुमार हुआ।
अगर आप जानते हैं सेल्स एंड मार्केटिंग और अगर आपके पास है इसका अनुभव, तो आपके लिए शानदार अपॉर्चुनिटी है। सेल्स एंड मार्केटिंग करने के इच्छुक संपर्क करें Sati security, near Rishi Bhavan, Bada Bazar, Katihar. Phone number 064522422573, mobile number 9431229220। आप हमें अपना रिज्यूम हमारे मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। वेतनमान योग्यता अनुसार आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 जून रविवार तक।